हे गाइस असलाम अलेकुम आज हूँ मैं पढगा के अंदर वी केर गोट फार्म पे एक बार फिर आया हूँ और कुछ अंडूल बखरों का कलेक्शन आप लोगों के लिए लाये हैं इस वीडियो के अंदर तो वीडियो आखिर तक देखे पूरा देखे चैनल को सब्सक्राइ अच्छ अच्छ आखिर अच्छ चैनल वालिकुम बबाई वालामस्लाम समीर वही थे भाई अच्छ अच्छ अल्लाव बखरों किया चल रहा है सीजन में उठा पटक माशा अल्लाह अल्मदिल्ला सब अच्छ चल जा तुम्हारे जो इसमें आयते बंदे बखर लेकर जो उन अभिग विंश्र्ण दिखा रहे हैं यह अपने हैं या कस्टमर के है यह अमरे स्था साहिद भई के कषया हैं बाइं वा अपने पास अपलाई पे थे कुछ अभी नये रिसंट्ली आए वे उनके शाहिद भई के महले पुरा चिखंश ठी पुरा शाहिद बाई का लुट मे से करें हैं इससे करते हैं इसने करते हैं यह पहला बक्रा माश्याला कोटा के इंदर में बोच कॉल्ड minutes जो क्रॉस है जिक्राई यह वहोड़ मालम इरश है इसा नहीं बूर्किंण यह अटशी सबोगपन है यह सेप्टेमबर दस तारीक से अपने प्राइस के इसके प्राइस गॉट कर रहे हैं इसके प्राइज ब्राइस कोड कर रहे हैं सेमेडी थाउजन इसके अंदर कुछ कम जादा होगा कर देंगे माशाळला बकरा देखो इसके पैर पूर्जे बहुत माशालला चीज बहुत एक्टिव चीज है माशाला पुरा जालर गुलाबी पन और जो इसका बनावड भाई माशालला काफी अच्छा गुरोथ लिया बक अश्वाद आला वीचेर गोट फाम पर जब से मैं शूट कर रहा हूं इस सीजन में मैंने कभी ऐसी कोई चीज देखे यह नहीं हूं देखा यह नहीं कि मतलब जो लोग बोले के वाई ऐसा इतनी कॉलेटी में इस इतनी अपन वीडियो में बात कर रहें जो बक्रे पलाई आये ते काफी अच्छे माशालला काफी अच्छी कॉलेडी के बख्रे आयते पनाई पे और जो रिजल्ट मिला अलंदुल्ला अल्ला का शुकर है एक्चुली में चीज जो होती है ना रशद भाई के बख्री की खारी जो ओनर करके बेशते है ना वहीं अच्छी होनी चाहि तो नहीं होगा मैं समझता हूँ को 40-50 किलो का बख्रा जो में बार बार बोलता हूँ चालीस किलो का रहना चीए भाई तो ही उसमा आपका पैसा वसलोगा तो आपका नसीब अच्छा है आपके फर्स चेर में आपके बास कस्टमर अच्छे है जो अच्छे वगरे खरीद के अच्छे माशा आपके बागी माशा आपके अच्छे है यह दूसरा बख्रा यह कौंसी प्रीट में आएगा कोटा है यह दो दात पर रहें और विएट केजी है और इसके क्या डिमांड कर रहें 45,000 45,000 नेगोशेट करेंगे बाई दो दात पर बच्चा है माशा यह रिसें लेकिन यहीं केया है पत्ला पर्चेसिंग यहीं की है समीर और घंटी की अनगया है यह को अध्क wagon यह नंगया यहां से आया वहां से लिया हुआ हुआ है और मतलब किसी के फार्म पे रखा हुआ था पलाई पे शाहिद भाई का तो अभी सेलिंग के इसाब से उठा लिए कर लेंगे प्राइज इसका वेट कितना बता है देश्का 58 वीडियो भी जिसको चीए रहेगा टीके चलेगा एक और बग्रा माश्याला हाइट सिंग सिंगार कलर बोत गरम बग्रा है वाई है यह यह वी एक हफता हुआ है समीर बाई आकर के अच्छा यह दोनों साथ में आये ठीक है तो यह चार बखरे जो है एक हफते पहले आये लेकिन सारी ही मुंबई के हैं मुंबई के इसकी क्या डिटेल है चार दात निकाल रहा है समीर भाई जी 68 kg बोडी वेट पर है ओके और इसका आस्किंग 50,000 आस्किंग है ओके निगोशेट कर लेंगे भाई ठीक है माश सारे बखरे दो दात पर यह ना यह और कॉंसी परिड़ाइकी है यह कोटा मालवा क्रॉस दिख रहे है भाई माशा अलला चीज तो बहुत अच्छी है चैरा मालवा जालर वालर चोड़े का भाई यह भाई अभी तो दो दात पर सीना हो ना शामीर बाई इसका माशालला दे तो इंशाल्ला इसका वजन समीर भाई 58 kg आया है और दो दात पर 37 की हाइट होगी 37 की हाइट प्राइस 45,000 नेगोशेवल नेगोशेट करेंगे ना नेगोशेट करेंगे चालो ठीक है चलो आप आज अर्शद भाई थोड़े गरम चल रहे हैं क्यों ऐसा मैं तो भाई पिछले के बाद में तो नेगोशेट कर लेंगे भाई जिसके बख्रे नेगोशेट करेंगे चालेगा मुझे लेकिन प्राइस है ठीक है लेकिन चीज भी अच्छी है क्वालिटी अच्छी है दो दो दात के बच्चे है अब यह स्टेश पे अगर मैं बोलूंगा ना यहां यह जो इस पोजिशन पर बख्रे को लो और पालो अगर अगले साल तैयार होगा फिर यह अंचाल आपको अच्छी तैयारी दिखाएगा तो तब आपके पैसे जो होएंगे वसूल होएंगे इंच में ठीक है तो अब यह बख्रा दिखाते है माशालला क्या डिटिल पर रही है 52 kg अब भी निकाला है ओके 37 की हाइगी मालवा है मालवा में फुल गरह में अपने एक बर शूट के थे बहुत चिला रहा था ने यह वो नहीं है दूसरा ही है यह दूसरा है लेकिन इसको भी अपने पास में साथ महीने हो गए भाई साथ महीने हो गए हाँ कभी चुटा आया इसको अंदाजा लगाओ कि इसका क्या अगरेशन होगा इसके क्या मांग कर रहे है थर्टी फाइफ थाउदान आस्किंग है भाई ओके इंशाला नेगोशिट करें बहुत गरम बच्चा है और को पल्टी के लिए भी रखना चाहता है तो इंशाला बहुत अच्छा देगा फ़ट फिक है अभी यह यह ल्ला बकरा दिखा दे यह चीजो है इसको लास में दिखाए है गहीं निकाल रहे है ठीक है तैसरा तोड़ा है थीजा तोड़ा है रही आया भी नहीं है तिस्टि फूर केजी तुला एट कंग्लर में है खुश्रत कलर में मार्श ओं आगरा पि कोटा तो ऐसा हो गया अगर कोटा का लौट दिखा रहे हैं और करोली कोटा उसमें नहीं है तो लेकिन को लगता है करोली कोटा में भी क्रॉस है करोली कोटा उसने लिया है करोली मालवा यह करोली कोटा बहुत देखे माशा अलाव एक यूणिक चीज समझे बहुत जाधा गरा में वह दिखी रहा है अग्दम पोदिशन लेकर खड़ाता हो के मेरे मेरी रडार में आओ गर दूंगा फटगा यह किते दात पर है चार दात पर है समीर भाई यह चार दात पर है चार दात पर है 57 kg बोड़ीवेट किया हुआ है 42,000 इसकी आस्की में बाई चीक है अंडूल है ना अंडूल है अंडूल है अंडूल भाई में को एक लग रहा है एक हाफ पंचे देखो नहीं ना हाफ पंचे शाए देखना पड़ेगा देख लो एक बार पर देखना पड़ेगा अंडूल है यह फ़ाइं एक टेस्टीकल का बगरा यह अंडूल में कंसिलर करें पर चांडूल में एक लाइक का है खर सकता है तिक है चलेगा इसके क्या बोले है प्राइस 42,000 है ठीक है नेकोशियेट कर लेंगे चालो आजो आप इसको दिखा दे फिर ये चीज दिखा देना है आप वाह ये भी कोटा 37 की हाइट थोड़ा इसा लो ना अर्शेद भाई इसको सामने 37 की हाइट है भाई अपने पास आगे 16-17 दिन हुआ है भाई बच्चे का अच्छा यह उसी लॉट में चार बखरे जो पहले आया है क्या मांग रहे इसके इसका 45,000 मांग रहे भाई चीज अच्छी अब आते भाई इसके उपर पूरे लॉट की बुलते ना आन बानो शान है यह कुपसूरत है बच्चा है माशा लाह क्या है इसके डिटिल का है गुलाभी मालवा दात कर लिए इसने भी दो दात अब भी नि क्यों कि अचे हूं कि इसले क्यम जान अच्छी तेक फुल खुल ऐसंने गरं किया हूं के स्वेट रहे है यह थाह किया लेकिन उसको गर्माट में वापश लाया इसने और यह सांद हो घरिया है और यह यह भी भाई रहा छो यह5 प्ल प्लेफुल गवाई अ, माशा बाटकी में गुलाबी पुरा गुलाबी में बहुत अच्छा बग रहा है इसके दाथ किया इसने दाथ कर दिया है समीर भाई अब भी किया है बच्छे ने दाथ फ्रेश दाथ एसके दो दो दाथ वजन क्या होगा 49 kg पर 49 kg कल कही रात का वेट किया हुआ है इसका 38,000 कोट कर रहे लाव लाव फिर्ला लुख भी द्याओग इस सब्सक्राइगा अच्छिए यह बच्रा जो था अलास में वक्राइज जो बच्छ पाया था वह फ्मार ख वालवा कॉट गया है दें से अप्सूरत बच्चा पूरा बफ वाला च्छा हो गार्वा इस में माशा बफी नाम रक और कुपसूरत बक्रा है छेदात निगाला है छेदात वजन गया शिक्टी एट केजी किया हुआ वजन है प्राइस अगर किसी को पसंद होगा तो भाई मैं बता दूंगा पूछना पड़ेगा पूछना पड़ेगा कुछ ज्यादा हाई आस्किंग नहीं है लेकिन में को बलते हैं आप से अगले व्लॉग में जब तक की लिए गुडबाई टेक केर अला आफिस